करवा चौथ 2019 प्रियंका चोपडा, निक जौनस, दिपिका, रनवेर, नुसरिच जहान, निखिल समेती ये सेलिब्रिटीज मनाएंगे पहला करवा चौथ भारत के बड़े त्योहारों में करवा चौथ का त्योहार भी माना जाता है आज यानिके 17 अक्टूबर को देश भर में शादी शुदा महिला ये बड़ी धूम धाम से करवा चौथ मनाएंगे इस त्योहार को लेकर सुहागनों में एक अलगी उत्सा होता है आम मेलाओ से लेकर सेलिब्रिटीज सभी करवा चौथ का त्योहार बड़ी धूम धाम से मनाते हैं इस साल कई ऐसे सेलिब्स है जो अपना पहला करवा चौथ मनाएंगे दिपिका रणवीर से लेकर कपेश शर्मा और गिन्नी तक कई ऐसे बॉलीवूड और टीवी सेलिब्स हैं जो इस साल पहली बार करवा चौथ सेलिब्रेट करेंगे हम आपको बताते हैं उन सेलिब्रिटीज की बारे में जिनका इस बार पहला करवा चौथ है पहले नमबर पर है दिपिका पादुकॉन और रणवीर सिंग दिप फिर ने 14 नवंबर 2018 में शादी की थी इन दोनों की शादी काफी ग्रेंड तरीके से हुई थी जिसमें लगभग पूरी फिल्म इंडिस्ट्री में शिर्कत की थी इन दोनों को बॉलिवुट की सबसे लविंग कपर में से एक माना जाता है ये दोनों का ये पहला करवा चौथ है दूसरे नमबर पर है प्रियंका चोपड़ा और निक जौनस एक दिसमबर 2018 में ही प्रियंका ने निक से शादी की थी दोनों ने जौतपूर के उमेद भवन में काफी शाहे तरीके से शादी की थी शादी की बाद प्रियंका अब नियू यौक में सेटल हो गई है तीसरे नमबर पर है नुसरत जहां और निकिल जैन तुर्मल कॉंग्रेस की सांसद और बंगाली आक्ट्रेस नुसरत जहां ने इसी साल 2019 में शादी की है नुसरत ने बिजनसमेन निकिल से शादी की है नुसरत एक मुसलिम लड़की है लेकिन निखिल जैन से शादी के बाद वो हिंदू धर्मों के सबी त्योहार मनाती है ऐसे में उम्मीद है कि नुसरत करवाचाथ का भी त्योहार मनाएंगी चाथे नमबर पर है कपिल शर्मा और गिन्नी चत्रत टीवी के मशूर कॉमेडियन कपिल शर्मा ने 12 दिसंबर 2018 को गिन्नी से शादी की थी कपिल शर्मा तो जल्द ही पापा बनने वाले हैं इस साल दोनों का ये पहला करवाचाथ है पांचवे नमबर पर है पूजा बत्रा और नवाब शाद बॉलिवुड एक्ट्रेस पूजा बत्रा ने एक्टर नवाब से अचानक ही शादी कर ली थी दोनोंने इस साल जलाई में शादी की है सोशल मीडिया पर एक फोटो के जरिये दोनोंने अपनी शादी के बारे में खुलासा किया था झाल